पानी की टंकी भी बदल सकती है भाग्य, रख दे ये तू चीज, कभी नहीं होगी धन की कमी। Vastu shastra में घर में मौजूद हर एक चीज की सही दिशा के बारे में बताया गया है। वास्तु नियमों के अनुसार घर में चीजों को अगर गलत दिशा में रखा जाता है तो इससे वास्तु दोष का खतरा बढ़ जाता है। इसके अलावा घर परिवार में कभी भी सुख, शांति, समृद्धि और धन का वास नहीं होता है। इसके अलावा कार, अलमारी, पस और यहाँ तक कि पानी की टंकी में कुछ विशेष चीज़ों को रखने से घर में बरकत आने के साथ साथ वास्तु दोष से छुटकारा मिलता है। इसी वजह से कहा जाता है कि घर में मौजूद छोटी से छोटी चीज़ आपका भाग्य बदल सकती है। Vastu shastra में घर में मौजूद पानी की टंकी के लिए भी सही दिशा निर्धारित की गई है। इसके अलावा कुछ विशेष चीज़ों को पानी की टंकी में रखने से व्यक्ति को मां लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है और घर में कभी भी कोई बीमार नहीं पड़ता। तो आइए जानते हैं पानी की टंकी के लिए कौन सी दिशा सही है, किस दिशा में होनी चाहिए पानी की टंकी। Vastu shastra के अनुसार पानी के तत्वों के लिए उत्तर दिशा सबसे अच्छी होती है। इस दिशा में पानी की बोतल, नल और टंकी रखना शुभ होता है। साथ ही इससे घर परिवार में कभी भी वास्तु दोष नहीं लगता। इसके अलावा आपके घर में अगर कोई बार बार बीमार पड़ता है तो आज ही अपनी पानी की टंकी को उत्तर दिशा में रख दें। इससे उस पर मंडरा रहा खतरा कम हो जाएगा और उसकी सेहत में भी सुधार होगा। इसके अलावा आपके घर पर हमेशा मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। वाटर टैंक में किन किन चीज़ों को रखना चाहिए? वास्तु नियमों के अनुसार पानी की गलत दिशा से घर में नेगेटिविटी बढ़ती है। इसके अलावा आर्थिक स्थिति भी कभी मजबूत नहीं होती। लेकिन दो विशेष चीज़ों को आप अपनी पानी की टंकी में रखने से इन समस्याओं से बच सकते हैं। इसलिए आज ही अपनी पानी की टंकी में ये दो चीज़ें रख दें। एक, Vastu shastra में कछुए का बहुत महत्व है। इसे पानी में रखने से धन के देवता कुबेर प्रसन्न होते हैं। इसलिए आप इसे अपने घर में मौजूद पानी की टंकी में उत्तर दिशा में रख सकते हैं। लेकिन ये कम से कम आपके एक हाथ जितना बड़ा होना चाहिए। इससे आपको जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। इसके अलावा आपके घर परिवार में शांति, सुख और समृद्धि का वास होगा। दो, अगर आपके घर में हमेशा कोई ना कोई बीमार पड़ता ही रहता है या फिर पैसों की तंगी रहती है, तो ऐसे में आप अपनी पानी की टंकी को उत्तर दिशा में रख दें और उसमें एक विष्णु शंख रखें। इससे आपके जीवन में आ रही सभी परेशानियां खत्म हो जाएंगी और आपके घर में हमेशा सकारात्मक रहेगी।